हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी कुशल मंगल होंगे। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम सभी प्रार्थना पत्र लिखना सीखेंगे, ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं सेवा में, फिर कॉमा लगा देते हैं, प्रधानाचार्य या फिर प्रधानाचार्य भी लिख सकते हैं, ठीक है? उसके बाद आप अपने स्कूल का एड्रेस डालेंगे, जैसे यहाँ पे डला हुआ है जी G S S school Jasola New Delhi, और फिर यहाँ पे पिन कोड भी डाल रखा है, है ना? आप सबने देखा। फिर उसके नीचे आ जाएंगे, एक लाइन छोड़ेंगे, फिर उसके बाद आप लिखेंगे दिनांक, यानी क्या डेट है, किस डेट को आप ये एप्लीकेशन, ये प्रार्थना पत्र दे रहे हैं, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। अब सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है इसमें कि विषय यानी सब्जेक्ट, आप किस जो प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं उसका विषय क्या है, सब्जेक्ट क्या है। तो बीमार हो जाने के कारण 3 दिन का अवकाश लेने हेतु प्रार्थना पत्र या फिर आवेदन पत्र, इस तरीके से आप यहाँ पे लिखेंगे। बीमार हो जाने के कारण 3 दिन का अवकाश लेने हेतु प्रार्थना पत्र। ओके, आप यहाँ पे प्रार्थना पत्र लिख सकते हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे कि महोदय, महोदय यानी सर, महोदया यानी मैडम, कॉमा करेंगे, फिर उसके बाद लिखना शुरू करेंगे। एक लाइन दो लाइन छोड़ने के बाद कि सविनय निवेदन है कि मैं यहाँ पे कॉमा लगा देंगे कि मैं आपके विद्यालय की छठी कक्षा की छात्रा हूँ। यहाँ पे छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, आप जो भी, आप जिस भी कक्षा में आप पढ़ते हैं, जिस भी क्लास में आप पढ़ते हैं, यहाँ पे आप डाल सकते हैं। मुझे कल शाम से तेज़ बुखार है। रात में डॉक्टर से दवा लेने के बाद भी डॉक्टर ने मुझे 3 दिन तक विश्राम करने के लिए सलाह दी है। विश्राम यानी बेड रेस्ट, यानी आराम करने को बोला है डॉक्टर ने। तो इसी कारण, इस कारण मैं आज से 3 दिन तक, आप अपनी डेट डालेंगे, जिस डेट से लेके जिस डेट तक की आपको छुट्टी लेनी है वो चीज़ यहाँ पे मेंशन कर देंगे कि जैसे इस कारण मैं आज से 3 दिन तक 21/11 से लेकर 23 यानी ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर से लेकर ट्वेंटी थर्ड नवंबर तक विद्यालय आने में असमर्थ रहूंगी, यानी विद्यालय नहीं आ पाऊंगी क्योंकि आपको डॉक्टर ने विश्राम करने को बोला है। ओके, फिर एक लाइन छोड़ेंगे, फिर उसके बाद लिखेंगे आप कि अतः आपसे निवेदन है कि मेरी 3 दिनों की छुट्टी को स्वीकार करें, इसके लिए मैं सदा आपकी आभारी रहूंगी। बस इतना सा लिखना है बेटे। और प्रार्थना पत्र जब भी एग्जाम में पूछा जाता है, ये पूरे के पूरे 5 नंबर या फिर 4 नंबर का पूछा जाता है।
अब आपकी आपकी आज्ञाकारिणी छात्रा या फिर आज्ञाकारी छात्र भी लिख सकते हैं। आप अपना नाम यहाँ पे डालेंगे, अपनी कक्षा का नाम डालेंगे और रोल नंबर भी डाल देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी ने एप्लीकेशन यानी प्रार्थना पत्र लिखना सीखा। और बेटा इसे आप अपनी कॉपी में ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके के एप्लीकेशन हर एग्ज़ाम में ज़रूर से ज़रूर पूछे जाते हैं, पूरे के पूरे चार से पाँच नंबर के होते हैं। तो आप सभी इस एप्लीकेशन को अपनी कॉपी पे नोट डाउन करेंगे और अपने फुल मार्क्स लाएंगे। Thank you.